इन पलकों के पीछे है कितने सपने हो, दिल चाहे हो जाए वो सारे अपने। जाग जाग जाए ये मन में आशा निराशा के बादल, दिलासे का सूरज हो, खुशियों की किरणें बनके हमेशा चमकेंगी दामन में तेरे हो। मंशा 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 मंशा।
पुनीत जिंदगी और मौत से लड़ रहा है। ये सब आप लोगों की वजह से हुआ है। डॉक्टर, क्या मैं उससे मिल सकती हूँ अभी?
वो किसी Manshaa से मिलना चाहता है।
मेरा सुसाइड नोट और मेरी बची हुई गोलियां अभी तक मेरे पास है, जिससे Rhea बहुत बुरी तरह से फंस सकती है। सिर्फ तुम ही हो जो मेरी और Rhea की शादी रुकवा भी सकती हो और करवा भी सकती हो। Rhea अगर मेरी नहीं हो सकी तो वो किसी और की भी नहीं हो सकती।
हमें सिर्फ Rhea को बचाना है। मैं पुनीत को छोड़ के कभी नहीं जाऊंगी।
मैं अभी अभी ध्रुव से मिलकर आ रहा हूँ, उसे Rhea पसंद है।
Rhea ध्रुव से शादी करने के लिए हाँ कर दे।
मैं उससे बात करती हूँ। Rhea, क्यों आई हो तुम यहाँ? क्यों आई हो तुम यहाँ? Rhea, क्या चाहती हो? क्या चाहती हो? हाँ, पुनीत को तो तुम मौत के दरवाजे ऑलरेडी पहुंचा चुकी हो। अब क्या चाहती हो, मैं भी अपनी जान दे दूं? Rhea, Rhea, ये तो क्या कह रही है? सही कह रही हूं मैं, बस बहुत हो गया। लेकिन Rhea, पुनीत, बस तब से सुन रही हूं मैं, पुनीत ऐसा है, पुनीत वैसा है, जैसा भी है वो, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, समझी तुम? लेकिन हमें फर्क पड़ता है Rhea. हम ये जो कुछ भी कर रहे हैं तेरी भलाई के लिए कर रहे हैं ना। कोई जरूरत नहीं है। तुम लोगों को जितना कहना था, जितना करना था, किया। बस अब मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। ऐसे कैसे हो सकता है Rhea? परिवार के लोग एक दूसरे से एक अनदेखी डोर से बंधे होते हैं। उस डोर की एक सिरे को खींचो तो सारी डोर पर असर पड़ता है।
और फिर तुम अपनी जिंदगी को अलग करके कैसे देख सकती हो?
क्योंकि यहां कोई मुझे समझने की कोशिश ही नहीं कर रहा।
रिया, रिया, तू समझने की कोशिश नहीं कर रही है। तू समझने की कोशिश नहीं कर रही है कि पुनीत ये
बस, मुझे पुनीत के खिलाफ एक शब्द भी नहीं सुनना है, समझी तुम?
तुझे सुनना पड़ेगा। मैं जब तेरे भैया के साथ शादी करके इस घर में आई तो मैंने उनके पत्नी होने के फर्ज को निभाने की कसम खाई थी। इस घर में मुझे प्यार मिला, मान सम्मान मिला, तब मैंने इस घर के बहू होने के फर्ज को निभाने की कसम खाई। Vinay के जाने के बाद मुझे इस घर ने वही प्यार, वही इज्जत दी। तब मैंने इस घर पर सब कुछ लुटा देने की कसम खाई। लेकिन जब माँ पापा ने मुझे अपनी बेटी बनाकर मेरा कन्यादान किया, तब वो सारी कस्में, वो सारे फर्ज हक में बदल गए। आज मैं उसी हक से कहती हूँ रिया कि मैं तेरी जिंदगी को बर्बाद नहीं होने दूंगी। रिया, माँ पापा ने तुझे जिंदगी दी है, पाला पोसा है तुझे। उनकी खुशी तेरी खुशी में है, उनका गम तेरे दुख में है। रिया, वो तेरे बारे में कभी गलत नहीं सोचेंगे। तुझे उनके फैसले पर गौर करना चाहिए, इज्जत करनी चाहिए। तूने कहा था ना रिया कि आज तक तूने मेरा साथ दिया है, मेरा कहा माना है, तो फिर आज तू मेरे लिए, इस घर के लिए और सबसे बढ़कर अपने लिए तुझे पुनीत को भूलना होगा। बहुत खुशनसीब होते हैं वो लोग रिया, जिन्हें इस जन्म में अपने माँ बाप का कर्ज चुकाने का मौका मिलता है। रिया, इस मौके को मत जाने देना। रिया, तू पुनीत को भूल के इस शादी के लिए तैयार हो जा। रिया प्लीज, तुझे अपने गुजरे हुए भाई की कसम है।
मंशा,
तुझे उस भाई की आखिरी निशानी की कसम है रिया, उन माँ बाप की कसम है जिन्होंने तुझे जिंदगी दी है। तुझे मेरी बात माननी होगी रिया। तू कहती है ना कि तू अपनी जिंदगी का फैसला खुद करना चाहती है, तो तू ये फैसला जरूर कर ले, लेकिन ये फैसला लेते वक्त एक बात जरूर याद रखना, अगर तेरे दिल में इन सब के लिए जरा सा भी प्यार है ना, तो तू इस शादी के लिए राजी हो जाएगी।
वरना फिर तेरी मर्जी।
मंशा, क्या हुआ?
मुझे पूरा विश्वास है रिया मान जाएगी। Rohit, तुम आज ही ध्रुव से शादी की बात कर लो।
हाँ लेकिन मंशा।
पर बेटे, रिया खुद कह दे तो।
मुझ पे भरोसा रखिए माँ, मैं कह रही हूँ ना, वो मान जाएगी।
जैसा तुम कहो। बेटा, मेरे हिसाब से तुम्हें अब चलना चाहिए, देर हो रही है। दिया को भी घर छोड़कर आए हो तो, है ना?
जी चलते हैं। मंशा।
माँ, आप फिक्र मत कीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं चलती हूँ।
मंशा, मैं शादी के लिए तैयार हूँ,
क्या क्या तू सचमुच शादी के लिए तैयार है?
लेकिन मेरी एक शर्त है।
शर्त? कैसी शर्त?
ना तो मैं लड़के को देखना चाहती हूँ, ना ही उसके बारे में कुछ जानना चाहती हूँ। आप लोगों को जहाँ मेरी शादी तय करनी है कर लीजिए, मुझे आपका हर फैसला मंजूर है।
अरे पगली, हम क्या तेरे बारे में कभी बुरा सोचेंगे? बुद्धू।
मंशा, मंशा, अरे मंशा मैं आज बहुत खुश हूँ। आज कमाल हो गया है, मैं बहुत खुश हूँ दिया। मंशा मैं बहुत खुश हूँ आज।
क्या बात हो गई?
अब मैं कहाँ से आ रहा हूँ?
अब ऑफिस से।
राइट, और मैं किससे मिलकर आ रहा हूँ?
किससे मिलकर आ रहे हो?
अरे रिया के लिए किसी से मिलकर आ रहा हूँ।
ध्रुव से?
राइट, ध्रुव से मिलकर आ रहा हूँ। एंड गेस what, उसने शादी के लिए हाँ कर दी है मंशा।
क्या कह रहे हो?
हाँ, लेकिन उसकी एक शर्त है।
शर्त?
जी हाँ, शर्त। और वो शर्त ये है कि लड़की एक जोड़े में विदा होगी।
और शादी जो है बहुत ही सिंपल आर्य समाज मंदिर में होगी।
<laughs> कोई बात नहीं, लेकिन वो तो कह रहा था कि उसके कोई घर वाले हैं।
अरे नहीं नहीं, परिवार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसकी एक सौतेली बहन है जिसने उसे कभी अपनाया नहीं, तो फैमिली प्रॉब्लम्स भी नहीं है।
<laughs> कितनी अच्छी बात है ना, ध्रुव शादी के लिए मान गया।
जी हाँ, और उससे भी बड़ी खुशखबरी ये है कि मैं पंडित जी से मिलकर आ रहा हूँ। उन्होंने इसी हफ्ते का मुहूर्त भी निकाला है।
इसी हफ्ते का? Rohit, ये शादी का मामला है, इतने कम टाइम में हम ये सारी तैयारियां कैसे करेंगे?
रिलैक्स रिलैक्स मंशा, सब कुछ हो जाएगा। अरे भाई, हमारी शादी भी तो जल्दबाजी में हुई थी, है ना? और सिंपल सी शादी करनी है आर्य समाज मंदिर में, हो जाएगा। और मंशा, मैं चाहता हूँ कि शादी जल्द से जल्द हो जाए। रिया को ज़्यादा वक्त देना नहीं चाहता मैं सोचने के लिए। कहीं उसने अपना फैसला बदल लिया तो you know what I mean.
लेकिन ये कितनी खुशी की बात है, माँ पापा कितने खुश होंगे ना ये सुनकर कि ध्रुव ने शादी के लिए हाँ कर दी है। रिया की शादी होगी, वो अपने घर चली जाएगी। इससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है, है ना?
I am so happy Diya.
Rhea phone उठाओ, फोन उठाओ रिया, फोन उठाओ रिया। क्या कर रही है? फोन क्यों नहीं उठा रही है? God damn it!
पंडित जी ये लीजिए फूल, ये नारियल। अरे आशा इधर आओ ना भाई, वहां क्या कर रही हो? Rohit तुम अभी तक?
चलो भाई चलो, लगता है ऐसा कि सिर्फ उनकी बेटी है।
नहीं नहीं, बेटी तो तुम्हारी भी है, लेकिन Rohit को जाने तो दो।
हाँ
ध्रुव को कौन लेकर आएगा? यहीं पर लगा हुआ है कब से।
अरे पापा रिलैक्स, मैं जा ही रहा था ध्रुव को लेने। मेरा वैसे भी लड़की वालों की तरफ की सारी जिम्मेदारियां मैंने निभा ली है। अब मैं आऊंगा लड़के वालों की तरफ से और ढेर सारे नखरे करूंगा, आपको झेलने पड़ेंगे मेरे नखरे।
झेलेंगे भाई झेलेंगे, क्यों नहीं झेलेंगे।
सारी खुशियां तुम्हारी वजह से तो है।
मामा।
हमने तो सोचा भी नहीं था कि इतनी जल्दी Rhea के लिए इतना अच्छा लड़का मिल जाएगा।
सच में।
तुमने तो दामाद होकर बेटे का फर्ज निभाया है।
जी नहीं, आप मुझे बेटा ही रहने दीजिए, आपका दामाद मैं लेने जा रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपको आपका दामाद पसंद आए। Rhea की जिंदगी में वो ढेर सारी खुशियां बिखेरते हैं।
अरे क्यों नहीं बिखेरेगा, आखिर तुमने चुना उसे, हैं? लेकिन Rhea अभी तक आई नहीं क्या?
Manshaa लेकर आती ही होगी, तुम जाओ ध्रुव को लेने।
हाँ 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 हाँ, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। आप लोग तैयार रहिएगा, मैं ध्रुव को लेकर यूं आता हूँ, हवा की तरह गया पानी की तरह फटाक से आ जाऊंगा मैं।
आशा जी, आशा, अरे कहाँ हो भाई?
कितनी खूबसूरत लग रही है, कहीं मेरी ही ना नजर लग जाए। इधर देख Rhea, तू अब भी उदास है? जानती है Rhea, जिंदगी कड़े इम्तिहान लेती है। मेरी जिंदगी में भी कई बार ऐसे मौके आए, जैसा हो रहा था मेरा दिल चाहता था कि वैसा ना हो और वो हो जो मेरा दिल चाहता है। बिल्कुल तेरी तरह सोचती थी मैं, लेकिन फिर वक्त ने एहसास दिलाया कि मैं कितना गलत सोचती थी, क्योंकि जिसमें हमारी मर्जी नहीं होती उसमें भगवान की मर्जी होती है। और भगवान ये तो नहीं चाहेंगे ना कि अपने बच्चों के साथ बुरा हो। Rhea, ध्रुव बहुत अच्छा लड़का है, वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा Rhea. और वैसे भी तुम दोनों शादी करके कनाडा चले जाओगे, वो तुम्हें इतना प्यार देगा कि तुम हम सबको भूल जाओगी। देखना।
बीबी जी, बीबी जी, वो मिठाई वाला आवा है, का बताई हमको?
आप वो मिठाइयाँ लेकर मंदिर पहुंचिए, हम बस आते ही हैं।
अच्छा बीबी जी।
चल Rhea, जल्दी से तैयार हो जा, हमें मंदिर जाना है, सब हमारा इंतजार कर रहे होंगे वहां पर।
अरे अरे सब टोकरी यहाँ काहे रख दी भैया, दब जाएगी, थोड़ी अंदर रख दे।
सुनो, तुम दीनानाथ हो?
हाँ भैया, हमें दीनानाथ हैं। कहो आप।
मैं किशोर अंकल के दोस्त का बेटा हूँ, आज ही दिल्ली से आया हूँ। मैं कब से इनका फोन लगा रहा हूँ, कोई उठा नहीं रहा है। सब लोग कहीं गए हैं क्या?
वही सब
देखो दीनानाथ, ये ध्यान रहे कि किसी को पता ना चले कि रिया की शादी हो रही है।
लोग पार्टी खातिर कौन साहब के घर गए हैं।
अच्छा, तो ये इतनी सारी तैयारियां किस लिए हो रही है?
वही सब अरे कल जन्मदिन रहा है ना घर में। अच्छा भैया, अब हमका देर हो रही है, हम जा रहे हैं।
भाई साहब सुनिए, भाई साहब जरा ये एड्रेस बताएंगे आप?
ये तो इसी घर का पता है, किशोर अंकल का बंगला है।
हाँ हाँ, किशोर अंकल।
आपको क्या काम है?
उन्होंने जुहू के दुर्गा मंदिर के लिए फूल मंगवाए थे, लेकिन जुहू में दुर्गा के दो मंदिर है, कौन से मंदिर ले जाना है यही पूछने चला आया।
अच्छा, लेकिन ये फूल किस लिए मंगवाए थे?
उनके घर में किसी की शादी है, इसी के लिए फूल मंगवाए थे। क्या हुआ साहब, कहाँ खो गए आप?
नहीं नहीं, कुछ नहीं। लाओ तुम मुझे ये टोकरी दे दो, मैं पहुंचा दूंगा।
आप सर?
हाँ, दरअसल मैं भी इसी घर का सदस्य हूँ और अभी मंदिर की तरफ ही जा रहा हूँ, तो मैं उन्हें दे दूंगा।
Thank you साहब।
इस घर में किसी की शादी है और रिया के अलावा इस घर में किसी की शादी नहीं हो सकती। इसका मतलब रिया की शादी है? I love you Riya.
I love you too.
I love you. पगला कहीं का।
Will you marry me? शादी करोगी मुझसे?
जल्दी करो रिया, देर हो रही है।
क्या तुम मेरे साथ हो?
अपने आप से ज्यादा,
क्या तुम्हें मुझ पर विश्वास है?
खुद से ज्यादा,
क्या तुम मुझसे प्यार करती हो?
सबसे ज्यादा। रिया, चल, हमें मंदिर पहुंचना है ना, पहले बहुत देर हो चुकी है, सब हमारा इंतजार कर रहे होंगे। चल, मैं देखती हूँ।
इन पलकों के पीछे है कितने सपने हो, दिल चाहे हो जाए वो सारे अपने, जाग जाग जाए ये मन में आशा निराशा के बादल। मंशा।